देवास में मुहले में मकान निर्माण के दौरान दीवार उठाने की बात को लेकर विवाद हो गया विवाद के बाद दुकान में गुस कर चारी वोके के साथ मार पीट कर चाकू से एक योबकी हत्या कर दी गई वहीं इसमें दो गंबी रूस से घायल हो गए पुलिस ने मिरतक की मा की रिपोर्ट पर पांच लोगों के खिलाफ अत्या साइथ अन्य धाराओं में प्रकरण दर्ज किया है जानकारी कैनिसर हाट पे पल्या के महले में मकान की दीवार को ठाने की बात को लेकर सभी निवासी मोची महलाने एक मत होकर दुकान में गुछे और बेल्ट बल्ला चाकू छुरे साहित नर्सिंग पिता शांतिलाल सौलंकी, मनोहर पिता शांतिलाल सौलंकी, प्रकाश पिता शांतिलाल सौलंकी और नंद किशूर के ऊपर हमला कर दिया जिसते नर्सिंग, मनोहर और प्रकाश गंबी रूप से घायल हो गए सबी घायलों को उपचार के लिए जिलच किस साले रेफर किये गया है जहां डाक्टर उन्हें प्रकास पिता शांतिलाल सौलंकी को मृत गोशित कर दिया भही नर्सिंग और मनोहर की गंबीर आलत के चलते उन्हें रिंद और रेफर किया गया है हाट पर पर लिया पुलिस ने मिर्तक की मा गीता भाई पत्नी स्वरगीर सांतिलाल सौलंकी की रिपोर्ट पर हत्या साहित अन्य धारों में प्रकरम पंजी बद किया है